Hey guys, my name is Mahendra and welcome back to E Planet. आज के इस वीडियो में बात करेंगे एक poetry की जिसका नाम है The Wild Honeysuckle. इस poetry को लिखा था Philip Freneau ने। Philip Freneau को पोइट ऑफ अमेरिकन रेवोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। सबसे पहले इस poetry को 6 जुलाई 1786 को Columbian Herald में पब्लिश कराया गया था। तो चलिए शुरू करते हैं हम इस poetry को। Fair flower that dost so calmly grow, साफ फूल आप इतनी खूबसूरती से बढ़ रहे हो। Hid in this silent dull retreat, और इस खामोश जगह पर आप छुपे हुए हो। Untouched thy honey blossoms blow, आपका शहद जो किसी ने छुआ नहीं है वह हवा के साथ उड़ रहा है। Unseen thy little branches greet, और तुम्हारी छोटी छोटी जो ब्रांचेस हैं वो ग्रीट कर रही हैं। No roving foot shall crush thee here, कोई भी घूमते हुए पाँव आपको नहीं कुचलेंगे। No busy hand provoke a tear, और कोई भी बिजी हाथ तुम्हारे ऊपर नहीं चलेगा, मीन्स कोई भी तुम्हें नहीं तोड़ेगा। By nature self in white arrayed, nature ने तुम्हें यहाँ सफ़ेद जगह पर सजाया है। She bade thee shun the vulgar eye, और तुम्हें बुरी नज़रों से बचाया है। And planted here the guardian shade, और उसने तुम्हें गार्जियन के रूप में छाया दी है। And sent soft waters murmuring by, और तुम्हारे पास से पानी भी गुजर रहा है मरमर करते हुए। Thus quietly thy summer goes, और इस तरह से तुम्हारी गर्मियाँ चली गई। Thy days declining to repose, लेकिन तुम्हारे दिन आराम करने से मना करते हैं। Smite with those charms that must decay, तुम अपने पूरे चार्म के साथ मुस्कुराओ, खुश रहो, लेकिन जल्द ही इन्हें डिके होना है, मीन्स ख़त्म होना है। I grieve to see thy future's doom, मैं तुम्हारे फ्यूचर को देखकर काफ़ी उदास हो जाता हूँ। They died, वे मर गए थे। Nor were those flowers more gay, वो फूल भी इतने खुश नहीं थे। The flowers that did in Eden bloom, वे फूल जो कि एडन के गार्डन में खिले थे। Unpitying frosts and autumn's power shall leave no vestige of this flower. कितने अफसोस की बात है कि जल्द ही फ्रॉस्ट और ऑटम्स की जो पावर है वो इस फ्लावर के कोई भी निशान को नहीं छोड़ेगी। From morning suns and evening dews, सुबह की धूप और शाम की ओस से, at first thy little being came, तुम सबसे पहले आए थे। If nothing once you nothing lose, अगर कुछ ना हो तो कोई कुछ नहीं खोता। For when you die you are the same, लेकिन जब तुम मर जाओगे, गुजर जाओगे, तो पहले की तरह ही बन जाओगे। The space between is but an hour, और जीवन और मृत्यु के बीच का जो स्पेस है वह एक घंटा है। The mere idea of a flower, सिर्फ फूल के जैसा एक विचार है। तो दोस्तों इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। Thanks for watching this video.